यहां हर तरह की लोग आते हैं जैसे भूत परेत का साया हो कर्तूत वगएरा हो या बाल बच्चे ना होते हो वज़ा जो भी हो मेडिकल रिपोर्ट ठीक हो यहां मुरादे पूरी होती है भूत परेत हो गया या सेहर जादू हो गया कर्तूत हो गया या किसी तरह की बीमारी हो जो इलाज हो यहां आने के बाद इनके फैज से शिफा मिलता है दोस्तो आज की वीडियो में आपको लेकर के जाने वाला हो बीतो सरीफ दरगा बीतो सरीफ एक रहसर में दरगा से जो की बिहार के अंदर मोजूद है बिहार के पटना से 98 किलोमेटर दूर गया के अंदर यह दरगा से मोजूद है तो दोस्तो अभी हम बिहार की जो राजदा यह पटना वहाँ पे हम मोजूद है आप यह देखते हो तो जो रेलबे स्टेशन है रेलबे स्टेशन का यह पूरा नजारा और अभी हम यहां से ट्रेन पकड़के सीधा आ चुके गया के अंदर 98 किलोमीटर का हमने सपर टेकर 98 किलोमीटर चल करके अभी हम गया के अंदर आ चुके हो गया के अंदर मोजूद है यहाँ पर बीतो सरीफ दरगा जो कापी रहस्ते में दरगा सरीफ बताए जाती है दो दरगा सरीफ की बहुत सी करामते बताए जाती है जो करामत अभी हम जाके जो खादी में उनों से हम अंदर जा करके जानने की कोसिस करेंगे पहले आपको मैं दर्गा सिफ का पूरा नाजारा दिखाऊंगा फिर यहां पर जो हजरत की मजासरी के वहां पर लेकर कर जाएंगे आपको जयात कराएंगे दीदार कराएंगे तो दोस्तो वस आप से जारा देख सकते हों यहां पर फूल और चादर की दुकाने मोजूद हैं अगर आप यहां पर आते हो तो दर्गा से सामने से ही फूल और चादर यहां पर ले सकते हो अगर आप दोस्तों भी हम धर्गा से अंदर आ चुके और सामने आप देख सकते हो आस्तान हो भारक अभी आपको हजिरती मजा सरी पर आपको लेकर कर जाएंगे लाइब दीदार कराने की हम कोसिस करेंगे दोस्तों यहां पर बताया जाता है कि बड़ी से बड़ी जो लाई इलाज जो बिमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है और अगर आपकी डॉक्टरी रिपोर्ट एकदम सही आ रही है फिर वो बिमारी आपके शही नहीं ओर यह पकड़ में नहीं आ रही है तो यहां पे आने सी सारी चीज दूर होती है और यहां पर बताया जाता है कि सरीर के अंदर गूत पर लेता है और सेतान्य ताकत अगर मोजूद है तो यहां पर उसको आते ही हाज़री आना स्टार्ड हो जाती है जैसे कि दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो यहां पर चारों तरफ हाजरी वाले लोग यहां पर मौजूद है अभी हम आपको दरवार के अंदर भी लेकर के जाने वाले दोस्तों दरगासरीफ का आपको एक वार मैं फिर से एड्रेस बता देता हूं अगर आप आना चाहते हो तो यह दरगासरीफ मौजूद है बिहार के गया के अंदर गया के अंदर यह दरगासरीफ मौजूद है और दरगासरीफ को बीतो सरीफ दरगा के नाम से काफी जादा जाता है और यहां पर आपको आस्ताने मुबारक के अंदर आप देख सकते हो हम यहां पर आ चुके है और अभी आपको लाइब जो मजासरी पे अभी दीदार कर रहो आप अभी पूरा नजारा आपको यहां दिखाएंगे और जो भी कराम आते हैं अभी हम आपको बताने वाले आप देखें काफी बड़ी है दोस्तों यहां पर अंदर आने के बात में आस्ताने वेश्ट है इस वीडियो को आगे से यूज करते वरट से मिश्टागराम फेसबूक इस वीडियो को आगे से आगे से अगे सेर करे है और अगर यूट्यूब चैनल पर नहींड़ा तो सब्सकाइब करके बेल आइकन का बटन और आपको वीडियों पेज को देख तो अपता चाहते हैं कर रहा हूं और इमामत भी कर रहा हूं ये साहिब मजार मखदूम दुरुवेश अशरफ हैं जो किछोचा शरीब के मखदूम साहब हैं उन्हीं के अवलाद में से हैं और ये एरान से चल कर आई थे ये लगभग साड़े पांसो साल इनका आये हुए हो गया और इनका मदफन नहीं बना और लोगों आकीदत मंदो का हाजत मंदो का यहां हाजतरवाई होती है मुरादे पूरी होती है यहां के सज्जादा नशी सजिद शाह अरबाब अशरफ है जो अभी मौजूद नहीं है किसी काम से बाहर गए हुए हैं उनकी सज्जादगी में यहां फैजो करम बढ़ता है और यह लगभग यहां देश बिदेश हर जगा के लोग आते हैं अपना फैज पाते हैं जो भी मुराद होता है जो भी तकलीफे होती है अल्ला के करम से इनकी दुआओं से फैज पाते हैं और यहां लगभग सालों भार लोगों का आना जाना होता है लेकिन यह यहां उर्स का जो मौका है यह शाबान के महीने में होता है जो पांच दुनों का उर्स होता है आठ नौ दस और ग्यारह बारह शाबान जो हर साल यहां उर्स होता है और दूर दूर के लोग आते हैं नहीं पुराने जितने अखाजतमद हैं सब लोग आते हैं अपनी मुरादे पाते हैं और यहां जो भी तकलीफ होती है भूत परेश शेहर जादू या किसी तरह के भी मौामलात हो अल्ला का करम होता है फाइद आते हैं चालिस दुन के यहां चिल्ला होता है मतलब हजरत मकदूम असरत सिम्लानी के साहब जादे हैं सेद शाह मखदूम सिम्लानी के छोचवे आले रहमत रिजवान जो जहांगीर रहमतुला ले हैं यह उनके मानवी अवलाद हजरत अब्दूर्रजा कुनुलाईन जो उनके भांजा हुए उन्ही के परपोता है यह और नसलन बादनसलिन यहां की सज्जादगी जो है चलता आ रहा है जो अभी 17 में नंबर के सज्जादा नश्वी हैं सेद शाह और बाबाबा श्रफ अल्ला के वलियों के यहां तो शिफा खाना होता है तरह तरह के मरी जाते हैं और शिफा होते हैं तो आपके मजार सरी पर आपके दरगा सरी पर कौन कौन से कि यहां हर तरह की लोग आते हैं जैसे भूत परेत का सया हो कर्टूत वगरा हो या बाल बच्चे ना होते हो जो भी हो मेडिकल रिपोर्ट ठीक हो तो यहां मुरादे पूरी होती है भूत परेत हो गया या सिहर जादू हो गया कर्तूत हो गया या किसी तरह की बीमारी हो जो इलाज हो यहां आने के बाद इनके फैज से शिफा मिलता है मतलब यह है कि भूत प्रेज जिन जिननाग जिनके सरीर पर कपजा किये होते हैं जिनके सरीर में होते हैं गंदी आत्माई होती हो तो डॉक्टर के पाँ जा जाकर जब ठक जाते हैं जी यहां पर आते हो तो यहां पर बाबा उनका रुआनी इलाज करते हैं बिलकुल बिलकु तो यहां बहुत चर्चे में रहे बहुत जिक्र होता रहा इनका चुकि अल्लाह वाले जहां भी जाते हैं अपना एक छाप छोड़ जाते हैं तो जब यहां आए थे तो यहां के बादशाह शाह आलम थे जब उनको मालूम हुआ इनकी करामत का तो उन्होंने अपनी बेटी को लेकर यहां आए जो उनका पागल पन का मर्ज था पागल थी तो यहां आने के बाद अल्लाह के करम से उनको फैज मिला शिफा मिला जो उन्ही की दी हुई जो जागीर है जो आज तक यहां चल रहा है मतलब यह बादिशाह के दीवी जागिल पर यह जह जे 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 डादरेट इन को नहीं मिला मख्दोम श्रविय असरफ जो हैं इनको बादसशाह सामने देने के कोशिश किया लेकिन इन्होंने इंकार किया लेकिन बाद में भी इसरार जारी रहा और इनके इसरार पर इनके अवलाद जो हैं उनको दिया गया और उन्होंने कुबूल कर लिया अचार आप यहां दूर दराज के लोग आते हैं और जिसके लिए रूम का इंतजाम है और है अपना पकाति बनाते हैं और चिल्णा पूरा करते हैं जरूं है बिजली बत्ति का इंतजाम है और पानी का इंतजाम है जो गारी jeux हत्त्तूर तोसे आना-तों आते हैं तो गांधी दान अश्डेंड है सरकारी अश्टेंड है वहां बस उडूकती है है और वहां से आने के बाद ये किरानी घात एक जगह है जो चोहाहा पड़ता है किरानी घाठ आने के बाद या आपको बीथो शरीफ के लिए टेंपू हमेशा लगा रहता है आप वहाँ किसी से पूछेएंगे या टेंपू वाले खुद आवास देते रहतें बीथो शरीफ करके तो आप वहां से बीथो तो शरीफ के लिए आ सकते हैं और idoह है यह की तेंप की वर आते हैं झेनं तेमफू वाले आवाद् đã दे रहते हैं तो आपको निगैबानी कर देंगे आप फिरानी घाट उतार देंगे वहाँ से टेंपों यहां मिल जाता हैं पाबा के दरगा से लक कर नदी है और नदी और भाबा के इसमें क्या अच्छा क्या नदी है यह काफी जमाने से नदी है कोई नई बात नहीं है यह एक चटान था ये उची जगा थी जब यहाँ आए तो उनको यही जगा पसंद आया तो यहीं अपने अबादत गाह बनाया और यहीं अबादत करते रहे और यह नदी के भी खूबी है यहाँ नदी में नहाने से भी सेहर वगर कड़ता है फाइदा होता है औ अवाम को आप क्या परिगाम लेना चाहिएगे? से आएं और अपना मूराद पाकर जाएं मेरा नाम से मेरा नाम मुहम्मद इशाद आलम रिजवी है मैं खादी में दरगाब इतो शरी